हेलो नमस्कार दोस्तों, आज हम पहुंच चुके हैं जिला न्यायालय प्रयागराज। जी हां साथियों, आज यहां पर राष्ट्रीय लोक अदालत का आयोजन किया गया है और आप देख सकते हैं हमारे सामने बात करने के लिए हमारे खास मेहमान माननीय सचिव दिनेश कुमार गौतम साहब यहाँ पर हैं। हम उनसे बात करेंगे कि किन किन मुद्दों पर आज राष्ट्रीय लोक अदालत में कौन कौन से मामले जो महत्वपूर्ण मामले थे उसको संदर्भित किया गया। साथ साथ आप देख रहे होंगे कि हमारे अगल बगल तमाम पैरालीगल वॉलेंटियर्स भी यहाँ पर बैठे हुए हैं। हम इन पैरालीगल वॉलेंटियर्स से भी जानने का प्रयास करेंगे कि ये किस किस चीज़ को यहाँ पर ऑब्जर्व करने का काम किए हैं, इनका यहाँ पे क्या रोल है। तो सबसे पहले हम चल रहे हैं माननीय सचिव जिला विधिक सेवा प्राधिकरण दिनेश कुमार गौतम साहब के पास और हम इनसे जानकारी प्राप्त करने वाले हैं। सर, मैं स्वागत है आपका। सर, मैं आपसे ये जानकारी प्राप्त करना चाहता हूँ कि आज किस एडमिनिस्ट्रेटिव जज के द्वारा यहाँ पर उद्घाटन किया गया है राष्ट्रीय लोक अदालत का?
हमारे यहाँ प्रयागराज जिला कचहरी के प्रशासनिक न्यायमूर्ति श्री सिद्धार्थ वर्मा जी हैं। वो आज यहाँ कचहरी आए, उन्होंने साढ़े दस बजे राष्ट्रीय लोक अदालत का उद्घाटन किया।
तो सर, इसमें मेनली अगर हम बात करते हैं तो किस किस टाइप के हमने मैटर इसे यहाँ पर देखने का काम किया मेजर तौर पे?
जिला कचहरी न्यायालय के अंदर कई तरह के मुकदमे होते हैं। जैसे आईपीसी को ले लिया जाए तो समनीय मामले, समनीय मामले वो होते हैं जो दो साल से कम के मुकदमे, दो साल से कम के सज़ा वाले मामले दोनों पक्षों अगर आपस में समझौता कर लेते हैं तो उसको लोक अदालत में लगाते हैं और लोक अदालत के माध्यम से उसका निस्तारण करते हैं। लोक अदालत की बहुत विशेषता ये है कि यदि मुकदमे का निस्तारण होता है तो उसकी अपील कहीं नहीं होती है, न किसी अधिवक्ता की आवश्यकता है, न उसकी अपील होती है, न कोई कोर्ट फीस लगती है। इसी प्रकार से आईपीसी में छोटे मुकदमे हैं, 323 है, 504 के हैं, उसमें भी समन मामलों के मुकदमों को समाप्त किया जाता है। उसके बाद से बहुत सारे लोकल एक्ट हैं, नगर निगम का एक्ट है, एमबी एक्ट है, उसके भी मुकदमे कचहरी में चलते हैं। तो हम लोग लोक अदालत में उन मुकदमों को चिन्हित करके भेजते हैं, लोगों को समन, लोग आते हैं और अर्थदंड जमा करके उस मुकदमे को निस्तारित कराते हैं। इसी प्रकार से आपका पारिवारिक मामले में धारा 9 हिंदू मैरिज एक्ट के अंतर्गत मुकदमे फाइल होते हैं, उसमें समझौते होते हैं पति पत्नी का। डाइवोर्स के मुकदमे फाइल होते हैं, उसमें होते हैं चार सौ अंठानवे ए I P C, इसके मुकदमे का निस्तारण समझौते के आधार पर किया जाता है। आज के दिन विशेष लोक अदालत में बड़ी उपलब्धि हमारी ये रही कि पारिवारिक न्यायालय से 10 जोड़ों को हम लोगों ने यहाँ उनके घर विदा किया। यह, यह हमारे पारिवारिक न्यायालय के अथक प्रयास के माध्यम से दस जोड़ों को एक प्लेटफार्म पर लाए, दोनों में कंप्रोमाइज़ कराए। कंप्रोमाइज़ कराने के बाद से दोनों पति पत्नी एक साथ रहने के लिए सहमति व्यक्त की और उनका एक साथ उनको यहाँ से उनके घर विदा किया गया। यह कार्यक्रम माननीय हमारे प्रशासनिक न्यायमूर्ति के सामने ही किया गया। और देखा जाए तो बहुत तरह के समन मामले होते हैं हमारे यहाँ। एन आई एक्ट के मुकदमे होते हैं, उसका निस्तारण लोक अदालत में समझौते के आधार पर किया जाता है। इसी प्रकार से अगर देखा जाए तो माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने दिनांक उनतीस, तीस, इकतीस जुलाई को तथा एक, दो, तीन अगस्त को राष्ट्रीय लोक अदालत का, विशेष राष्ट्रीय लोक अदालत का आयोजन किया गया है, जो पूरे इंडिया में मनाया जाएगा। उसके लिए भी हम लोग कार्य कर रहे हैं। आजकल हमारे Allahabad में साठ मुकदमे हैं जो सुप्रीम कोर्ट में चल रहे हैं, उसमें भी हम मेडिएशन के माध्यम से, समझौते के माध्यम से समाप्त करने का प्रयास कर रहे हैं। और एक मुकदमा हमने तय कर लिया है, बाकी हमारे चौंतीस मुकदमे फेल हो गए हैं। फिर भी अभी तीस मुकदमा, अट्ठाईस मुकदमों में हम लोग प्रयासरत हैं कि शायद कुछ काम बन जाए। अगर बताया जाए कि आज की विशेष जो लोक अदालत थी हमारी, राष्ट्रीय लोक अदालत तेरह जुलाई 2024 में, आज का निस्तारण हमें लग रहा है कि प्रदेश में पहले या दूसरे नंबर पर होगा मेरा प्रयागराज जिला। आज के दिन करीब करीब हम लोगों ने दो लाख पैंसठ हज़ार के आसपास मुकदमे का निस्तारण किया है। अभी आंकड़े आ रहे हैं, शाम तक छः बजे तक आंकड़े आ जाएंगे तो पूरा पता चलेगा कि सब मुकदमे हम लोगों ने तय किया है।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद। तो आप यहाँ पर सुन रहे थे माननीय सचिव विधिक सेवा प्राधिकरण को। तो अब हम पैरालीगल वॉलेंटियर्स से भी कुछ जानना चाहेंगे कि इन लोगों ने कौन सी ऐसी मुख्य भूमिका यहाँ पे निभाने का काम किया। मैं कोशिश करता हूँ किसी न किसी पैरालीगल वॉलेंटियर से बात करने का कि वो क्या ऑब्जर्व किए हैं, साथ ही साथ उनके द्वारा क्या चीज़ें यहाँ पर देखा गया है। तो एक हमारे पास पैरालीगल वॉलेंटियर्स हैं, मैं इनसे जानकारी प्राप्त करना चाहूँगा।
अ, सर मेरा नाम रामाभिषेक सिंह है और माइक नीचे कर लीजिए थोड़ा। और सर मैं यहाँ पर जब आया तो देखा मतलब मेरे सामने तो सर ये पहली बार ऐसा हुआ है, मैंने ये लोक अदालत मतलब अभी मैं फर्स्ट टाइम देख रहा हूँ। तो भीड़ बहुत थी, लोग बहुत थे और इससे ये साफ साफ पता लगा कि लोग वास्तव में लोग बहुत ज़्यादा परेशान थे। और यहाँ पर आने के बाद सर उनकी समस्याओं का निदान हुआ है एक्चुअल में, क्योंकि हम लोगों को दिया गया था ड्यूटी देखने के लिए, तो हम लोगों ने देखा था वो सारी चीज़ें। और सबसे ज़्यादा सर यहाँ पर आर्थिक तौर पे जो मामले थे, जो ख़ासतौर पे बैंक के लोन से रिलेटेड, मुझे लगता है उसमें भी काफ़ी ज़्यादा सहायता हुआ है लोगों का। और बाकी जितनी चीज़ें थी जो मध्यस्थता है वो यहाँ पे तो वो तो बराबर निरंतर चलती आ रही है, जैसा कि सर ने बताया वो सारी चीज़ें चल रही हैं। और सर यहाँ पर मैंने देखा जितने लोग आ रहे थे संतोषजनक, मुझे ऐसा लग रहा है संतोषजनक उनका था व्यवहार, उनसे बात करने के बाद ये पता लगा। तो और जो बहुत सारे मामले हैं सर वो भी इसी माध्यम से निस्तारित होंगे और अच्छे तरीके से होंगे। तो बस सर यही है कि एक अच्छी शुरुआत है और कहते हैं कि अंत भला तो सब भला, तो आज मुझे जो अंत दिखा सर बड़ा अच्छा दिखा और मुझे लगता है ये अंत नहीं, ये शुभारंभ है। तो ये अब शुभारंभ हो चुका है और समाज के हर वर्ग को जो उपेक्षित हैं, जो परेशान हैं, उनको हर तरीके से आर्थिक तौर से लेकर के ना कानूनी तौर से लेकर के हर तरीके से उनको एक सहायता मिलेगा, एक न्याय मिलेगा उनके लिए सर।
बहुत बहुत धन्यवाद। तो आप देख सकते हैं मैं डायरेक्ट यहाँ पे सचिव साहब के कार्यालय में ही हूँ। यहाँ पे पैरालीगल के हमारे वॉलंटियर्स भी हैं, साथ ही साथ आप लोगों ने यहाँ पे सचिव साहब को भी सुनने का काम किया। फिर इसी तरह के अपडेट के लिए बने रहें, फिर मिलेंगे एक नए वीडियोस के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।